गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन, आप सभी को प्रणाम। आँखों की बीमारियों से संबंधित एक शोध अध्ययन ब्रह्म वर्चस देव संस्कृति शोध सार ने किया। अलग अलग चिकित्सा पद्धतियों में प्राकृतिक चिकित्सा, एक्यूप्रेशर, एक्यूपंचर, प्राणिक हीलिंग आदि इन सारी चिकित्सा पद्धतियों का आँखों की समस्याओं का कैसे समाधान ये कर सकती हैं, इसी से संबंधित है ये शोध अध्ययन। तो आइए हम इसको जानते हैं। दृष्टि दोष यानी डिफेक्टिव विजन एक सामान्य पाई जाने वाली समस्या है। अन्य महाद्वीपों की तुलना में एशिया में जो लोग रहते हैं, अधिकतर लोग दृष्टि दोष से ग्रस्त रहते हैं। राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्थान के विशेषज्ञ के अनुसार यदि आँखों की समस्याओं की ओर हम ध्यान ना दें तो ये लोगों के स्वास्थ्य के लिए एक बहुत बड़ी समस्या बन जाएगी। दृष्टि दोष उत्पन्न करने में टीवी, कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल आदि सामान्य ज़िंदगी का अभिन्न हिस्सा बन गए हैं। मेट्रोपॉलिटन सिटी में व्यवसाय से जुड़े हुए आम आदमी कई कई घंटे तक कंप्यूटर के सामने बैठकर काम करते हैं। वहीं छोटी उम्र के उनके बच्चे भी कंप्यूटर, वीडियो गेम, टीवी आदि में अपना बहुत सारा समय व्यतीत करते हैं, जिससे उनमें आँखों से संबंधित समस्या उत्पन्न हो जाती है। कंप्यूटर और मोबाइल पर अधिक देर तक पढ़ने से, काम करने से विजन सिंड्रोम होने की संभावना बढ़ती है। इसके लक्षण हैं आँखें सूज जाना, आँखों में तनाव रहना, कमर एवं गर्दन में दर्द होना, प्रकाश के प्रति संवेदनशील होना, थकान आदि। इस प्रकार कंप्यूटर का अत्यधिक प्रयोग स्वास्थ्य एवं आँखों को प्रभावित करता है, लेकिन इसके बिना भी काम पूरा नहीं होता। इसके साथ ही प्रदूषित वातावरण, शरीर में पोषक तत्वों की कमी आदि भी दृष्टि दोष उत्पन्न करने के लिए एक महत्वपूर्ण कारण है। दृष्टि दोष दो प्रकार के होते हैं, निकट दृष्टि दोष एवं दूर दृष्टि दोष। इन सारी समस्याओं को ठीक करने में योगाभ्यास एवं एक्यूप्रेशर बहुत सहायक हो रहे हैं। जब व्यक्ति आँखों की एक्सरसाइज करता है, पामिंग, सर्वांगासन, प्रज्ञा योग व्यायाम का अभ्यास करने के साथ एक्यूप्रेशर के विशिष्ट बिंदुओं पर दबाव डालता है तो उस समय रक्त का प्रवाह अधिक मात्रा में आँखों वाले भाग में होता है, जिससे कि रक्त प्रवाह के मार्ग में आने वाले अवरोध दूर हो जाते हैं।
एलोपैथी, आयुर्वेद, होम्योपैथी, योग चिकित्सा, प्राकृतिक चिकित्सा, एक्यूप्रेशर, एक्यूपंचर, प्राणिक हीलिंग, ये सभी चिकित्सा पद्धतियाँ आँखों की समस्याओं का समाधान अपने अपने ढंग से करती हैं। दृष्टि दोष निवारण से संबंधित एक शोध अध्ययन सितंबर 2009 में देव संस्कृति विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ़ योग एवं हेल्थ विभाग में शोधार्थी आराधना के द्वारा किया गया। अध्ययन का विषय था विद्यार्थियों के निकट दृष्टि दोष का एक्यूप्रेशर एवं यौगिक प्रबंधन। यह अध्ययन कुलाधिपति के संरक्षण एवं डॉक्टर अमल कुमार दत्ता के निर्देशन में किया गया। इसके लिए 10 से 20 आयु वर्ग के निकट दृष्टि दोष से ग्रस्त 60 लोगों का चयन किया गया। उड़ीसा प्रांत के केउझर ज़िले से आकस्मिक प्रतिचयन विधि के द्वारा इनका चयन किया गया। इन सभी विद्यार्थियों का प्रारंभिक परीक्षण स्नेलेन चार्ट, रेटिनोस्कोप, कैराटोमीटर एवं ए स्कैन द्वारा करके फिर दो महीने तक प्रतिदिन 40 मिनट तक ये वाले योगाभ्यास किए गए और एक्यूप्रेशर कराया गया। जल नेति पाँच मिनट, चक्षु व्यायाम पामिंग के साथ चार मिनट, प्रज्ञा योग व्यायाम पाँच मिनट, सर्वांगासन दो मिनट, प्राणाकर्षण प्राणायाम आठ मिनट, सूर्य भेदन प्राणायाम आठ मिनट, त्राटक पाँच मिनट एवं एक्यूप्रेशर तीन मिनट। दो महीने के पश्चात पुनः से इन सभी विद्यार्थियों का अंतिम परीक्षण किया गया और परीक्षण से प्राप्त आंकड़ों का विश्लेषण टी टेस्ट के द्वारा किया गया। परिणामों में ये पाया गया, निकट दृष्टि दोष से ग्रस्त विद्यार्थियों की दाईं आँख की विजुअल एक्टिविटी के औसत मान में सत्ताईस दशमलव पंद्रह से इक्कीस दशमलव एट ज़ीरो स्तर की कमी हुई एवं बाईं आँख की विजुअल एक्टिविटी के औसत मान में सत्ताईस दशमलव दो पाँच से बाईस दशमलव ज़ीरो ज़ीरो स्तर की कमी हुई। साथ ही विद्यार्थियों की दाईं एवं बाईं आँख की refractive error, corneal curvature, axial length के औसत मान में भी सार्थक कमी पाई गई। बच्चों द्वारा लगातार ज़ोर देकर ज़्यादा देर तक पढ़ते रहने से आँखों की सिलियरी मांसपेशियाँ अस्वाभाविक रूप से संकुचित बनी रहती हैं, जिससे ये मांसपेशियाँ अकड़ जाती हैं और जब हमें दूर की वस्तुओं को देखना होता है, तब ये मांसपेशियाँ ठीक प्रकार से प्रसारित नहीं हो पाती। अतः लेंस दूर की वस्तुओं को फोकस नहीं कर पाता, जिससे हमें दूर की वस्तु धुंधली दिखाई पड़ती है।
यौगिक अभ्यासों का सीधा प्रभाव सिलियरी मांसपेशियों पर पड़ता है। जब हम नेत्रों की एक्सरसाइज करते हैं तो उसमें नेत्र के साथ साथ सिलियरी मांसपेशियों के भी संकुचित एवं प्रसारित होने का अभ्यास होता रहता है, जिससे इन मांसपेशियों में आई जकड़न दूर होती है तथा देखने की शक्ति में वृद्धि होती है, जो निकट दृष्टि दोष यानी मायोपिया को दूर करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। जलनेति एवं त्राटक के अभ्यास आँखों के गोलक एवं आसपास के दूषित द्रव्यों को वहाँ से हटाने तथा लैक्रिमल ग्लैंड को एक्टिव करके अधिक अश्रु स्राव के माध्यम से आँखों के असंतुलन को कम करने और अंततः समाप्त करने में सहायक होते हैं। यौगिक अभ्यास सर्वांगासन को करते समय रक्त का प्रवाह ज़्यादा मात्रा में कंधे, गले व चेहरे वाले भाग में होता है, जिससे इन अंगों से संबंधित दोष दूर होते हैं। इस अभ्यास में नेत्रों में ज़्यादा मात्रा में रक्त पहुँचता है, जो आँखों की क्रियाशीलता को बढ़ाता है। इससे आँखों की मांसपेशियाँ सुदृढ़ एवं लचीली बनती हैं एवं आँखों के रोग दूर होते हैं। यौगिक अभ्यास प्रज्ञा योग व्यायाम संपूर्ण शरीर का व्यायाम है। इसको करने से संपूर्ण शरीर पर प्रभाव पड़ता है, जिससे संपूर्ण शरीर में ऊर्जा का संचार होता है एवं नेत्र स्वस्थ होते हैं। प्राणाकर्षण एवं सूर्यभेदन प्राणायाम का अभ्यास ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के माध्यम से नेत्र गोलक एवं आँखों पर सार्थक प्रभाव डालता है, जिससे आँखें स्वस्थ होती हैं। इस प्रकार योग अभ्यास एवं एक्यूप्रेशर के माध्यम से बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के दृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है। आँखें परमात्मा का दिया हुआ अमूल्य उपहार है। इन्हीं की रोशनी के माध्यम से हम पूरी ज़िंदगी भर संसार को देख पाते हैं। यदि किसी कारणवश ये रोशनी मंद पड़ जाए या इनमें किसी प्रकार की विकृति आ जाए तो सारा जहाँ अंधकार में प्रतीत होता है। अतः आँखों की देखभाल करना एवं इन्हें योगाभ्यास द्वारा स्वस्थ रखने का प्रयास अवश्य करना चाहिए। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें।